हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ shawarma की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो ये जो shawarma है काफ़ी हेल्दी तरीके से आज हम बनाने वाले हैं। इसमें मैदे का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है गेहूँ का आटा, इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है, फिर आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ चम्मच बेकिंग सोडा डाल दिया। इसके बाद थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और आधा कटोरी दही डाल दिया है। इसके बाद आधा चम्मच मैंने इनो सॉल्ट डाल दिया है और अब हम इसे गूँथ लेंगे। तो जैसे रोटी बनाने के लिए हम आटा गूँथते हैं ना, सेम उसी तरह से हम इसे गूँथ लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आटा अच्छे से गूँथ लिया है। तो ऊपर से थोड़ा सा मैं ऑयल लगा रही हूँ, इससे हमारा जो आटा है वो सॉफ्ट बना रहेगा। तो इसको मैं ढक के रख रही हूँ। अब यहाँ पे मैंने लिया है बोनलेस चिकन, इसको काफ़ी अच्छे से वॉश कर लिया और छोटे-छोटे पीसेस मैंने कट कर लिए हैं। तो यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ आधा कटोरी ठीक दही। दही का पूरा पानी मैंने निकाल लिया था। और अब यहाँ पे अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। इसके बाद मैं डाल रही हूँ रेड मिर्च पाउडर, तो आपको जितना स्पाइसी चाहिए उस हिसाब से डाल सकते हैं। फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है और एक नींबू का रस डाल दिया। अब यहाँ पे स्वादानुसार नमक डाल रही हूँ। इन सबको अब हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे हमारा जो चिकन है वो काफ़ी अच्छे से मैरिनेट होगा और इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आएगा। मार्केट में मिलने वाला जो shawarma होता है उसका जो बेस होता है वो मैदे से बना हुआ होता है और चिकन के पीसेस भी मशीन थ्रू हॉट किए जाते हैं। अब हमारे पास मशीन तो है नहीं, तो हम घर पे ही गैस पे इसे कुक करेंगे। और टेस्ट ना फ्रेंड्स बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ये मैं फर्स्ट टाइम नहीं तो बार-बार बनाती रहती हूँ, मेरे बेटे को पसंद है इसी वजह से। और आज ये रेसिपी मुझे आप लोगों के साथ भी शेयर करनी थी, इसलिए मैंने उसे बोला कि मैं आज डिनर पे ही बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने ना गैस पे दूध रखा है, क्योंकि हम चीज़ बनाएंगे क्रीमी चीज़, तो उसके लिए दूध का मैंने यूज़ किया है। तो दूध उबलने तक हम रोटी बना लेते हैं। तो हमारा जो आटा है वो काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। इसमें इनो डालने की वजह से हमारी जो रोटी बनेगी ना वो काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट होगी। जब हमारे पास ईस्ट नहीं होता है ना फ्रेंड्स, तो उस टाइम पे अगर आप इनो सॉल्ट का यूज़ करोगे ना तो उससे जो हमारी रोटी बनेगी ना वो काफ़ी सॉफ्ट बनेगी। तो इसलिए मैंने यहाँ पे इनो सॉल्ट का यूज़ किया था। तो इसे अब हम बेल लेंगे। तो देखिए आपको जिस तरह से मतलब पतली चाहिए तो आप पतला भी बेल सकते हैं, थोड़ा सा अगर आपको मोटा चाहिए तो मोटा भी बेल सकते हैं। तो मैं इसे ना जैसे भाकर कैसे होती है उस तरह से इसे बेल लूँगी, ना ही ज़्यादा पतली और ना ही ज़्यादा मोटी। मेरे बेटे को shawarma बहुत ज़्यादा पसंद है, उसे अगर मैं डेली भी shawarma बना के दूंगी ना फिर भी वो ना नहीं बोलेगा, उसे इतना पसंद है। तो shawarma अगर घर पे बनाया हुआ है तो वो हेल्दी तो है ही है।
साथ ही साथ वेजिटेबल भी बच्चों को खाने को मिल जाती है और उसी बहाने मेरा बेटा भी वेजिटेबल खा लेता है, अदरवाइज़ वो ऐसे तो वेजिटेबल बिल्कुल भी नहीं खाता। तो यहाँ पे मैंने तवा लिया है लोहे का, इसमें थोड़ा सा मैंने बटर लगाया था और यहाँ पे अभी रोटी हम दोनों तरफ से सेक लेंगे। तो यहाँ फिर से मैं बटर का यूज़ कर रही हूँ और दोनों तरफ से हम अच्छे से रोटी को सेक लेंगे। मार्केट वाली चीज़ें खाने में तो बहुत टेस्टी लगती है, बट वो उतनी ही नुकसानदायक होती है क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में मैदे और शुगर का यूज़ किया जाता है और इसी वजह से मैं जितना हो सकता है घर पे ही हेल्दी तरीके से बच्चों को बना के देती हूँ। तो रोटी हमारे दोनों तरफ से काफ़ी अच्छे से सेक चुकी है, तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो रोटी बनने के बाद यहाँ पे मैंने पैन लिया है, यहाँ पे मैंने बटर डाल दिया है और ये जो चिकन के पीसेस हैं ये काफ़ी अच्छे से मैरिनेट हो चुके हैं। तो इसमें डाल के अब हम इसे पकने के लिए रख देंगे। जब हम इसे ना पकने के लिए रखते हैं तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा पानी छूटा हुआ दिखेगा क्योंकि यहाँ पे हमने दही का यूज़ किया था। तो जब पानी छूटेगा ना, जब तक पानी पूरी तरह से सूखता नहीं है तब तक आपको चिकन के पीसेस को अच्छे से पका देना है। अब दूध भी अच्छे से उबल चुका था तो यहाँ पे मैंने विनेगर का पानी डाल दिया है और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल के दूध का छेना निकालना है। यहाँ पे पीसेस भी काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं और यहाँ जो पानी था वो भी सूख चुका है। और ये जो छेना है इसे मैं अभी निकाल लूँगी छन्नी में। तो पूरा पानी अच्छे से निचोड़ लिया था। अब हम इसे मिक्सी जार में डाल रहे हैं। जब भी आपको क्रीमी चीज़ बनाने का रहा ना फ्रेंड्स, तो आप झटपट घर पे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छेना लिया और इसमें थोड़ा सा नमक और ब्लैक पेपर डाल दिया है। पहले तो अब हम इसे ना ऐसे ही पीस लेंगे और आप कंसिस्टेंसी देखना। तो यहाँ पे जैसे आपको दिख रहा है थोड़ा सा गाढ़ा है, तो इसमें अब थोड़ा दूध डाल के हम इसे फिर से पीस लेंगे। तो इस तरह से ना आपको देखना है आपको किस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। तो मुझे एकदम ज़्यादा पतला नहीं चाहिए था। तो ये देखिए ये काफ़ी क्रीमी जैसे बन के तैयार है चीज़। और इसे ना आप बच्चों को ब्रेड में या रोटी में भी लगा के दे सकते हैं, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो सभी चीज़ें काफ़ी अच्छे से हमारे बन के रेडी है और ठंडी भी हो चुकी है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ बटर पेपर। तो इसी में अब हम shawarma रैप करेंगे और रोटी भी ठंडी हो चुकी है। तो यहाँ पे हम डालेंगे टोमेटो केचप जो कि घर पे बनाया हुआ है। यहाँ पे जो टोमेटो केचप बना हुआ है इसमें बिल्कुल भी शुगर या कलर का यूज़ नहीं किया है फ्रेंड्स। काफ़ी हेल्दी तरीके से मैंने इसे बनाया था। तो इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आप चाहो तो इसे देख सकते हैं। इसके बाद चिकन के पीसेस में डाल रही हूँ और आपके बच्चों को जो भी वेजिटेबल पसंद है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मेरे बेटे ने पहले बोला था कि उसे सिर्फ कैरेट और बीट रूट ही चाहिए। तो मैंने ऐसे लंबे कट करके इसके ऊपर डाल दिया है। इसके बाद हम क्रीमी चीज़ डाल देंगे। तो थोड़ा मैं ज़्यादा ही डालूँगी क्योंकि मेरे बेटे को चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे चीज़ डाल दिया है। थोड़ा सा फिर से यहाँ पे वेजिटेबल ऐड कर दूँगी और थोड़ा सा हरा धनिया इसमें डाल दिया है। यहाँ पे थोड़ा और चिकन के पीसेस ऐड कर दूँगी ताकि खाते वक्त जब चिकन के पीसेस आएंगे ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ऊपर ऊपर से थोड़े से डाल रही हूँ। इसके बाद अब हम इसे रैप कर लेंगे बटर पेपर में। बटर पेपर में जब हम इसे रैप करेंगे तो बच्चों को भी खाने में आसानी हो जाएगी और गिरेगा भी नहीं। तो इस तरह से मैंने लिया है बटर पेपर और अब हम इसे रैप कर देंगे। तो हमारा shawarma ऑलरेडी तैयार है खाने के लिए। और इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। मार्केट से अनहेल्दी shawarma खाने की बजाय अगर आप घर पे एकदम हेल्दी तरीके से बच्चों को बना के दोगे तो उन्हें ये रेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो फाइनली मेरे बेटे का इंतज़ार ख़त्म हुआ, क्योंकि स्कूल से आया तब से मेरे पीछे पड़ा हुआ था कि मम्मी shawarma बना के दो, और फिर एक्चुअली मैंने आज उसे बना के दे ही दिया, तो वो इंजॉय कर रहा है।